Hi friends, welcome to my kitchen. आपका स्वागत है मेरे किचन में। एक छोटा चम्मच जीरा, दो हरी इलायची, एक एक चौथाई कप तेल डालेंगे कढ़ाई में। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, दो हरी इलायची और हरी इलायची और जीरे को तेल में पका लेंगे हम। तो दो छोटी हरी इलायची डालें, एक छोटा चम्मच जीरा के बीज डालें। Cumin seeds one teaspoon, two green cardamom. जब तक जीरे और हरी इलायची की खुशबू नहीं आ जाती तब तक हम इसको तेल में थोड़ा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा प्याज कटा हुआ, फाइनली चॉप्ड। अब प्याज को सुर्ख करना है, गोल्डन ब्राउन पकाना है प्याज को। मैं ये कैन यूज़ कर रही हूँ, राजमा का कैन. इसमें एक राजमा बिल्कुल परफेक्टली पके हुए होते हैं। मैं खोल के आपको दिखा देती हूँ। पहले हम इसको छान लेंगे और फिर पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो राजमा को राजमा का कैन जो है छान लेते हैं। इसका जो प्रिजर्वेटिव वाला पानी है वो हम फेंक देंगे, जिसमें केमिकल्स होता है, और साफ़ पानी से हम इसे अच्छे से धो लेंगे। दो से तीन दफ़ा धो लें ताकि जो इसमें लेस होती है ना वो निकल जाए, चिपचिपा सा थोड़ा होता है ना वो निकल जाए। तो मैं धो लेती हूँ दो से तीन दफ़ा, ये पानी हम फेंक देंगे। प्याज को अच्छे से भून लें, सुर्ख कर लें प्याज को। थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाते रहें। ये देखें राजमा बिल्कुल पके हुए हैं। ये देखें हाथ में कैसे गल गए। तो इतने अच्छे से पके हुए होते हैं कैन वाले राजमा। तो मैंने ये मसालों में लिया है एक छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, एक चौथा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा। ये मैंने साइड पे मसाले रखे हैं और टमाटर रखे हैं, क्योंकि जैसे ही मैं मसाले डालूँगी प्याज में फ़ौरन ही मैं टमाटर डालूँगी ताकि मसाले जले नहीं। तो मसाले भी पक जाएँगे और जलेंगे भी नहीं। तो अब हम ये मसाले डाल देते हैं, बस मिला लें इसको। फ़ौरन से टमाटर टमाटर, दो टमाटर हैं ये चॉप किए हुए, फ़ौरन से डाल दें ताकि हमारे मसाले जले नहीं। तो इस तरीके से प्याज को हमने पहले गोल्डन ब्राउन पका लिया, अच्छे से सुर्ख कर लिया। उसके बाद मसाले डाले, फिर टमाटर डाले फ़ौरन से ताकि मसाले जले नहीं।
और टमाटरों को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाते। और टमाटर जो हम तेल में पकाते हैं वो उसमें ज़्यादा खटास होती है इन कंपैरिजन टू जो टमाटर हम पानी में बॉयल करते हैं। तो थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाते रहें और टमाटरों को अच्छे से भून लें। ये देखें टमाटर पहले से गल गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी डालेंगे हम इसमें और ढक देंगे और ढकने के बाद बीच बीच में आप चम्मच चलाते रहें। तो मैंने इसमें एक कप पानी डाला, अब हम इसे ढक देंगे और हर पाँच मिनट के बाद इसे चम्मच चलाते रहें ताकि ये नीचे लगे नहीं, जले ना और इसका पानी सूख ना जाए। तो ये इसका अभी भी थोड़ा पानी है तो मैं मिला के ढक देती हूँ इसको दोबारा से। ढक दें इसको, जैसे ही टमाटर तेल छोड़ेगा, ये देखें टमाटर ने तेल छोड़ा है, पानी सूख गया है। अब हम इसमें राजमा डालेंगे, धुले हुए राजमा जो हमने पानी से वॉश किए थे। अब हम राजमा को टमाटर में भून लेंगे एक से दो मिनट तक, ताकि राजमा के अंदर जायका चला जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी एक ग्रेवी के लिए और इसे मिला के ढक देंगे हम इसे। तो इसे ढक के हम दस मिनट तक पकाएँगे ढक के। तो आठ से दस मिनट बाद हम इसका ढकना हटाएँगे और फिर इसे मिलाएँगे। पाँच मिनट के बाद मैंने ढकना हटाया और अब हम इसे मिला लेते हैं। तो दोबारा से इसको ढक दें। थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाया करें ताकि नीचे सब्ज़ी लग ना जाए। और तो ये देखें, मैंने इसको दूसरे पाँच मिनट के बाद चम्मच चला रही हूँ। हमें टमाटरों को गायब करना है और इसकी थोड़ी थिक ग्रेवी बनानी है। जैसे आप ज़्यादा पकाएँगे ना तो टमाटर और प्याज अपने आप ही गायब हो जाएँगे और अच्छी ग्रेवी बन जाएगी। तो ये देखें हमारे राजमा बनकर तैयार है, अच्छी ग्रेवी बन गई है। टमाटर प्याज इतने नज़र नहीं आ रहे, हमने ब्लेंड भी नहीं किया टमाटर प्याज को और ग्रेवी देखें कितनी ज़बरदस्त बन गई है। तो अब हम इसको सर्व करते हैं बाउल में। हमारे राजमा बनकर तैयार हैं। ज़बरदस्त रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें और चावलों के साथ सर्व करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ। Thank you for watching. Your views matters a lot. Thank you.